हाई फ्रेंज यह है एम माई का 6X स्मार्ट फोन जो इंडिया में माई A2 के नाम से लॉंच हो गाए इसका पहला वर्जन 5X था जो माई A1 के नाम से लॉंच हो था जो एंडुड वन पांड बेस्ट सिस्टम होता है और यह जो सिस्टम होता है बहुत ही अच्छा लेटिश्ट ऑपरेटिंग सिस्टम कर सकते हैं अंडुड के तरह से यह माई का फास्ट चार्जर जो बहुत ही जल्दी आपका स्मार्टफोन को चार्ज कर देगा एक घंटे के अंदर में आपके 100% तू चार्ज कर देगा 90% सब गरेंटी चार्ज कर देगा और यह है USB केवल और बॉक्स कॉंटेट में कुछ जादा लिए वस एक स्मार्टफोन है जो MI6X है जो इंडिया में A2 के नाम से लांच होगा फोन दिखने में बहुत खुबशूरत है इसका कैमरा भी बहुत अच्छा है और स्पेक्स इतना अच्छा कि आप सोच नहीं सकते हैं यह फोन अंडर 17,000-16,000 के आस पास आएगा इसमें आपको मिलते हैं 5.99 इंच का फुल HD डिस्प्लेइश स्पाइब टेगन 660 लेटेस्ट और इसमें एक तीन भर्जन हैगा 464,666,6.20 और एंड्राइड ओरियो में आएगा एंडिया में और चाइना में MIUI के नाम से और इसमें आपको मिलेगा ए कैमरा डूल रियर कैमरा जो 20 मेगापिक्सल और 12 मेगापिक्सल को होगा और इसमें आपको फिंगर्पिंट सेंसर दिखने को मिलेगा और स्पीकर भी इसका बहुत मस्त है और कैमरा सबसे बेश्ट है इसका अंडर सेविंटी थाउजन के आसपस माने लिए रेड्मी नाइड नोट फाइब प्रो का कंपेरिजन में देखा दिया तो यह फोन लॉंच होगा एंड्रोइड वान के साथ जो आपको MIUI के एक्सप्रियेंस नहीं देश सकता है यह फोन मेटालिक वोड़ी है बहुत ही अचा बहुत ही अचा इसका डीजाइन है और इंडिया में आएगा तो रेड्मी नोट फाइब प्रो को रेप्लेस कर सकता है तो इसका जो कर्व है बहुत ही अच्छा बिजाइन की तरह बना है दोनों सिमलर टाइप के है रेड्मी वरिवक्त प्रो और यह ब्लाक कलर का वेडियंट है इसमें तीन वेरेन्ट मिल सकता है ब्लाक और इस्पेस ग्रेच और एक गोल्ड या रोस गोल्ड भी आसकता है इंडिया में तो एक अच्छी स्मार्ट फोन लॉंच होने वाले है जल्दी इंडिया में तो इसमें आप द इसमें चेंजेस दिखेंगे जिससे कि आप अगर कोई भी अप्लिकेशन खुदते हैं तो इसमें बैक करने के लिए आप राइट स्वाइप करेंगे तो बैक हो जाएगा तो अलग फीचर एड हुआ है इसमें MIUI में और फोन बहुत ही खुबसूरत है इसमें नौच नहीं है तो आप हेट नहीं कर सकते हैं अगर हेट एट हैं नौच वाले सिस्टम से तो इसके सेटिंग में कुछ अपडेट किया गया है और अगर आप इसको राइट स्वाइब करेंगे तो यह बैक हो जाएगा मतलब कि आपको बैक नहीं करना है राइट स्वाइब करेगा यह ऐटूमेटिक हो जाएगा तो इसमें फीचर अछी-अची आड हो चुकी है तो अलग अलग है MIT को UI feature latest है तो आपको experience भी अच्छा लगेगा तो इसमें आपको मिलता है hybrid sim slots जो आप 2 sim और 1 microSD या 1 microSD और 1 sim card लगा सकते हैं फोन काफी अच्छा है हद तक और 70,000 करेंडर में फोन इससे बेटर आपको option कोई नहीं निल सकता तो आप इसे best choice मान सकते हैं यहाँ पर भी competitive आ चुका है Asus का फोन जो 14,000 के फोन में आ गया है जो आप खरीद सकते हैं और फोन भी बेस्ट है और यह फोन भी बेस्ट है तो आप जल्दी ही कोई भी डिसाइटर करके ले सकते हैं इस फोन में आपको latest हर चीज मिलेगा अगर I am my UI lover हैं तो आप भूल जाए इस फोन को क्योंकि इसमें Android One मिलेगा इंडिया है और उसमें आपको latest operating system का भरोसा मिलता है MI की तरफ से और Android की तरफ से तो आप उसे ले सकते हैं और यह फोन का best feature है तो इसका camera इसका camera 12 Megapixel और 20 Megapixel में आता है जो depth, aperture और beauty अलग-अलग mode में आता है जिससे आप अपने बेहतरीन picture क्लिक कर सकते हैं इसका best camera 20 Megapixel front camera है जो आपको selfie लेने में मदद करेगा और एक अच्छी selfie ले सकते हैं आप जो HD quality में होगा और बहुत ही अच्छी quality में 20 Megapixel front camera है तो obviously यह अच्छी camera है जो Redmi Note 5 Pro The Megapixel सा specification है दूनों competitive और दूनों competitive PS है तो यह आपको Android 1 मिलेगा तो latest operating system मिलेगा तो इसका camera भी बेश्ट है और इसका processor भी बेश्ट है इसमें gameplay की लिएगा हो